तो हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Priyanka ki rasoi में। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी nashta जो कि बच्चे और बड़ों सभी को पसंद आएगा। तो यहाँ जो हमने एक लौकी ले ली है और इसे जो है हम अभी आधा काट ले करके ले लेंगे। तो यहाँ जो हमने आधी लौकी ले ली है और इसे अब हम छील लेते हैं। तो देखिए हमने लौकी को छील लिया है और अब इसे हम कद्दूकस कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ जो हमने कद्दूकस कर लिया है और इसमें जो हमने गेहूं का आटा आधा कप डाला है और बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्ची डाला है। तो मैं यहाँ पे दिखाती हूँ। तो मेरा कैमरा जो है बंद हो गया था और पता नहीं चला। तो अब जो है यहाँ पे हम चार बड़े चम्मच सूजी डालेंगे जिससे कि हमारा nashta जो है वो क्रिस्पी बने। तो सूजी डालने से जो है nashta क्रिस्पी बनता है। यहाँ पे आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। हाफ चम्मच अजवाइन डालेंगे, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, हाफ चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। यहाँ चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। हाफ चम्मच गरम मसाला डालेंगे और एक चम्मच जो है हम बिरयानी मसाला डालेंगे जो कि मैं तैयार करके घर में रखती हूँ। तो यहाँ पे हम अदरक लहसुन इसमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और एक चम्मच जो है यहाँ पे नमक डालेंगे या फिर स्वाद अनुसार। और अब यहाँ पे हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर जो है बैटर तैयार करेंगे। एक साथ यहाँ पानी हम बिल्कुल ऐड नहीं करेंगे, नहीं तो हमारा जो बैटर है वो पतला हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे हम थोड़ा-थोड़ा बैटर डाल करके ही, पानी डालकर ही बैटर तैयार करेंगे। तो देखिए यहाँ जो है हमारा बैटर तैयार हो गया है। तो अब जो है इसे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट होने देते हैं। तो देखिए पाँच मिनट के बाद जो हमारा बैटर जो है वो अच्छे से फूल गया है। तो हम इस तरीके से इसे मिक्स कर लेते हैं। और आप चाहें तो इसे पतला करके जो है आप चीला भी बना सकते हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो यहाँ जो हमने पैन में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अब यहाँ पे हम थोड़ा-थोड़ा बैटर लेंगे और इस तेल में जो है डालते जाएंगे और उसको इस तरीके से करछी की सहायता से थोड़ा हम प्रेस कर देंगे जिससे कि ये अच्छे से फैल जाए। और फ्लेम को जो है यहाँ पे हम लो टू मीडियम रखेंगे जिससे कि हमारा जो nashta है वो अंदर तक अच्छे से सिके और क्रिस्पी हो। तो देखिए इस तरीके से जब हमारा एक साइड से सिक जाएगा तो हम ऊपर से जो है इस तरीके से तेल डालेंगे जिससे कि हमारा nashta जो ऊपर से भी सिक जाए अच्छे से। तो यहाँ जो हमने इस नाश्ते को जो है सेलो फ्राई किया है, आप चाहें तो यहाँ पर डीप फ्राई भी कर सकते हैं।
और इस तरीके से जो है हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे। तो यहाँ पे जो है आपको समय थोड़ा ज़्यादा लगेगा, लेकिन नाश्ता जो है खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो यहाँ हमारे पास साइड में स्पेस था तो हमने यहाँ पे थोड़ा सा बैटर और ऐड किया है। तो देखिए यहाँ हमारा नाश्ता जो है अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब जो है इसे हम एक एक करके निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से जो है हम निकाल लेंगे और इसे जो है थोड़ी देर हम ऐसे ही रखने देंगे, जिससे इसमें एक्स्ट्रा जो तेल होगा वो नीचे निकल जाएगा। तो देखिए ये जो है निकल गया है और अब जो है इसे हम निकाल लेते हैं और दूसरा बैच हम यहाँ तैयार कर लेंगे सेम प्रोसेस के साथ। और इस तरीके से जो है जब हम नाश्ता बना करके सभी को खिलाएंगे ना, तो लौकी ना खाने वाले भी मांग मांग करके खाएंगे। तो देखिए इस तरीके से जो है हम थोड़ा थोड़ा इस पे तेल डालेंगे, जिससे कि जो हमारा नाश्ता जो है अच्छे से बने। और अब हम इस नाश्ते को जो है पलट देते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है हमारा दूसरा बैच भी बन करके तैयार हो गया है। तो अब इसे भी हम निकाल लेते हैं। तो देखिए ये अच्छा से गोल्डन ब्राउन हो गया है और देखने से ही लग रहा है कि जो ये कितना क्रिस्पी बना है। तो इसमें जो हमने सूजी डाला था, तो सूजी डालने के कारण जो है हमारा ये नाश्ता जो है ये क्रिस्पी बना है। तो अब हम इस तरीके से जो है सभी को हम बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ जो है हमारा सभी नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। तो इसे जो है आप गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो ये नाश्ता जो है ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट है, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो अभी इसे आप सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ या फिर चाय के साथ गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सॉस के साथ सर्व किया है। तो अगर ये रेसिपी आप सबको अच्छी लगे तो चैनल को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स में, और कमेंट करें कि जो रेसिपी कैसी बनी है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.